जो सब्सक्राइब करने वाले हैं, जो काड़ा बहुत ही पूराना है और बहुत ही जानामाना काड़ा है, COVID-19 की समस्या होग भी ठीक हो जाएगी, आपको खाची जो काम हो भी ठीक हो जाएगा, आपको क्या सबसे पहले आपको चोकर लेना है चोकर जो आपके घर पर होता है जो रोटी बनाते इसमें निकल जाता है आप उसे ले लीजिए ठीक है उसमें थोड़ा सा पानी मिला लीजिए आप अपने अवस्चता अनुसार थोड़ा सा पानी मिला लीजिए दोस्तों आप अची द्रेक से mix कर लीजिये mix का पाड़ा बना लीजिए खीच आप इसके वाद कर लिजिये तो अपने देखा ही होगा इस पर रोटिया सिर्ट है वह अपता लें लीजिये हमारा गैस ओन होचुका है हम ने थी लिए लिए रख देते हैं और इस पर अपने इसे काड़े को ड लाती है अपने देखाए वह होगा बहुत इच्छ मुझा है अगर आप इस नुश्की का इस्तमाल करेंगे तो आप लोगी बहुत ज्यादा होगा और आपको कार्शी जुखांप शिलाल आज में खाशी जुकाम बहुत ज्यादा चल रहा है मैं आपको लास्ट बता हुआ कि इस काड़े को किस नाम से प्युकरा जाता है जैसे आप लोगो ज्यादी से ज्यादा फाइदा हो तोड़ा सा टाइम लगेगा इसमें चलो इसे पकने देते हैं आप इसे घोलते रहना क्योंकि अगर इस जल जाएगा तो नुकसान भी हो सकता है और खराब भी हो सकता है आप इसी ऐसे ही चलाते रहे हैं चलाने से क्या होगा कि आपका खाड़ा बहुत अच्छा बनेगा और बहुत अच्छा आपको फाइदा देगा इसके अंदर चोकर है चोकर क्या करता है हमारे सिरी के अंदर बहुत सारे ऐसे पोसकतर तू होते हैं जो हमारे सिरी के लिए बहुत ज़्यदा फाइदा करते हैं इससे हमारे सिरी को बहुत ज़्यदा फाइदा भी होगा और हमें खासी से भी मुक्त हो जाएगा नमक क्या करता है नमक भी हमारी खासी को ठीक करता है और हमें सास समस्या भी हो जाती है तब उसे भी ठीक करने के लिए आप नमक का इस्तमाल कर सकते हैं आपने देखा होगा नमक का पानी भी पीते हैं गरम पानी पीते हैं नमक का पानी पीने से भी आप लोग के सांस में बहुत ज़्यादा हो जाता है देखो हमारा काड़ा कितनी अच्छी तूट जाती है तब उस समस्या को दूर करने के लिए भी हल्दी इस्तिमाल में ली जाती है इसलिए ह्रीकृट सिस्टम यानि के ख्वेपटों से जुड़ी जितनी समस्या होगी वैसे इस काड़े से दूर हो जाएगी दोस्तों बहुत अच्छा कड़ा है आप इसे थोड़ पकने देते हैं तो हम इस अशितर लगह यहां के लぎए आय notwend अशका कव्त ड़ेस बना चक्ते हैं आप इस जोका आपने घर पर ही बना चकते हैं घरब बनाने इसर नुषए को आपको खायदा होगा और आपको खाशीज थे आपको खाशी पाशी शिखुर जितनी समस्षा होगी सभी समस्षा दूर हो जाएगी देख अब हमारा काड़ा पकर तयार हो गया अब हम इसे गैस को ओफ करते हैं हमने गैस को अब कर दिया अब हम इसे सारे को इकटा करते हैं अब हम इसे तरह को चलनी ले लिए और शलने में हमसे चानते हैं आप दीरे धीरे इसे चान लेना जिसे आप लोग का खेंड़ा वी न और आप लोगो ज्यादा फाइदा भी हो जाएं आप इसे चानते रहना ऐसे जैसे में आपको दिखा रहा हूँ जो मैं आपको ऑरिजिनल तरीके से दिखा रहा हूं लाइव दिखा रहा हूं इसमें आपको ज़्यादा फैदा होगा अब इसे वहलत रही है हमें इसका शिरुप काड़ा पीना है जूस बागे ऊपर प्रोडक्ट हमें बाहर गेर देना है हमें इसका जूस पिना यह शिरुप यह ति निकालते इसका हमारा एक काड़ा तियार होना है अब हम इसे चांदते रहते हैं उसे देखते हैं कि कितना निकलता है दोस्तों इस काड़े को बनाने के लिए मैंने एक गिलास पानी लिया था ठीक है पानी लिया था उसके अंदर आधी चमच हल्दी पॉर्टर लिया था और अवेश्कता के नमक डिया थोड़ा इसमें अध्रग डाला है और इसमिए मेंने दो छमच्श काड़ा बच जाता है वे डाला है तो हमारा काड़ा बन कर तयार हो चुका है आप यसे थोड़ी देर के लिए ठंडा करने के लिए रक दीजिये जो यह ठंडा हो जाएगा आपको इसकी करीबन चार चममच चार चममच आपको पीनी है यह सुबह और साम आप दो-चार दिन तक पीते हैं तो आपको खासी से जूड़ी समस्या कैसी भी हो बिल्कुल दूर हो जाएगी और आपको सांस लेने में तकलीफ होती हो खासी हो या आपको कोविड-910 की भी समस्या हो जैसे गले मे खरास होना वोली में दर्दपीड होना या आपको खासी हो चलने फिलने में दिक्कत होना सौस फोलना यह सबहसे सभी इस our bond तो बात करती इसी किस नाम से पोकार है जाता है कि वोती पूरा ना अरविडिघ प्रॉड़क्ट है आप इसे इसतिमाल करते है तो आपको हंडैर प्रसेंट फायदा होता है। दोस्तो यह चोटा सा नुस्का बहुत ही ज़्यादा फायदेवद होता है आप इस नुस्के का जरूर इस्तमाल कीजिए दोस्तो आपको एक नुस्का और बताने जारा हो आप इस नुस्के का भी इस्तमाल कीजिए इससे भी आप लोग COVID-19 की समस्या को पहले ही पैचन सकते हो तो आप खासने से पता कर सकते कि आपको खासी है यापको-Covid-19 है आप इससे पहले ही मौलूम कर सकते हैं इससे पहले ही अप आपको तरीका बताने जारा हूँ सबसे पहले आप खास ये जैसे मैं खासता हूँ ऐसे खासने से के बाद आप पचास तक गिनती गिनए अगर आप धीरे धीरे गिनते हैं तो आप पचास करोश कर लीजिए और अगर आप तीजी मातरा से गिनते हैं तो आप सोख रोश कर लीजिए अगर आप ऐसे करते हैं और तो आप लोग कर देते हैं तो आपको बिल्कुल भी COVID-19 की समस्या नहीं होगी जैसे आपको प्रैक्टिकल बता रहा हो जैसे आप दीरे-दीरे कर सकते हैं जैसे एक दो तीन चाहर पांचे साथ आर नो दस गैरा बारा तेरे चोदा पंदा सोड़ा से तरह ठारूनिश भीशी क जैसे एक दो तीन चाहर पंचे साथानयो दस अगर आप ऐसे करते हैं और सो तक आप कर देते हैं तो आपको बिलकुल भी कीजिवी परकार की आप को साथ लेने की तकलिप नहीं हो सकती इस आप लोगों कोई बी दिक्कत नहीं होगी ना आपको सांस कभी भी जिन्गी आपको सांस नहीं फूलेगा और अगर आप इस तरह नहीं कर सकते हैं तो आप अपने घर पर अभ्यास कर सकते हैं अगर आप इसे क्रोश कर देंगे और आप इस अभ्यास को पुरा करते हैं तो आपको सांस से जुड़ी समस्या बिल्कुल भी नहीं होगी और आपको बहुत ज़्यादा फैदा हो जाएगा आप चल भी सकते हैं और दोड़ भी सकते हैं अगर आप अपने घर बैठकर इस practical से जितने समय तक आप जितना लंबा सांस रोक सकते हैं तो आपको सांस लेने में बहुत ज़्यादा फैदा होगा और आपको यह समस्या नहीं होगी और सांस से संबंदी जुड़ी सरी समस्या दूर हो जाएगे और आपको किसी परकारी COVID-19 समस्या नहीं होगी है आप यह प्रैक्टिकल अपने घर पर कर सकते हैं जिससे आपको इसके बारे में पता चल जाया और आप पहले से ही सवस्त हो जाये फिर भी आप अपने सरी को बचा जरूर रखिए साम के समय आप लोग को मठा नहीं पिना है चावल दही खटाई यह नहीं खाने क्योंकि COVID-19 बहुत ही खतरना समस्या है जिसे घर लेती है तब उसकी जाने निकल जाती है दोस्तों इससे बचने के लिए हमने आपको ए करास हो जुखाम हो किसी परकार के समस्या वेसे भी समस्या उस काड़े से दूर हो जागी बहुत ही अच्छा और बहुत ही जबर्दस्ता काड़ा बनाए दोस्तों हमने आप इस काड़े का जरूर इस्तमाल कीजिए और आप इस काड़े का इस्तमाल अपने आप भी कीजिए और अपने परिवारवालों के साथ भी कीजिए और आपका कोई भी जानकार हो जिसे भी खासी की समस्षा है गले में खरास होना ये समस्षा है तो आप यह वीडियो उन लोगों जोड़ दिखाईए और उन्हें यह कारा बना और दिखाईए और उने पिला ये भी जिससे उन्हें भी जादे से जादा फैदा हो सके अईसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर लिजिए और बैले के जुरू पेश किजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों को जुरू से जिसे भी इसका लाब उठा सेके दोस्तों कोई नाइंट से बचने के लिए आप मास्का जरूरी इस्तमाल किजिए और अपने घर पर ही सेफ रहिए मिलती है नेक्ष्ट में जब तक के लिए अपना और अपना परिवारवा लोगा ख्याल लगिए